Hi guys, welcome to our channel RavdeepSaxena Vlogs. आज हम आए हैं Gyanjyoti Savitribai Phule Udyan, जो कि Pune के पिंपले सौदागर एरिया में है। तो अब हम ये बाहर आ चुके हैं। तो ये किनारे देख रहे हैं, दुकानें लगी हुई हैं खिलानों खिलौनों की। ये इसका एंट्री गेट park का, और साइड में ही पार्किंग है। तो हमने यहाँ अपनी गाड़ी पार्किंग में लगा दी है। और ये काफ़ी बड़ा पार्किंग एरिया है, जिससे कि वीकेंड्स में जो ज़्यादा भीड़ आती है तो उन्हें कोई अपनी गाड़ी park करने में कोई दिक्कत ना हो। और दूसरी तरफ ये चाट और गन्ने के जूस का ठेले लगे हुए हैं। ये टिकट घर, क्योंकि यहाँ एंट्री चार्ज देना होता है, जो कि दस रुपये पर पर्सन है। ये साइड में देख सकते हैं कितना अच्छे पेड़ लगा रखे हैं। ये हमने एंट्री टिकट लिया। और ये park का बोर्ड जिसमें उसकी जानकारी लिखी हुई है। इस park का लगभग क्षेत्रफल चौंतीस हज़ार वर्ग मीटर दिया है, तो काफ़ी बड़े एरिया में ये park बना हुआ है। यहाँ साइड में ये सिक्योरिटी गार्ड बैठे हुए हैं जो कि टिकट चेक करते हैं। हमने भी अपना टिकट चेक कराया और अंदर आ गए हैं। ये सामने का पत्थर पर पूरा park के बारे में लिखा हुआ। तो ये जो park है ये काफ़ी बड़े एरिया में है और ये पिंपरी चिंचवड़ महानगर पालिका के द्वारा इसको मेंटेन किया जाता है। तो आप देख सकते हैं काफ़ी ग्रीनरी है, काफ़ी दूर दूर तक, जितनी दूर तक दिख रहा है पूरा park का एरिया है। काफ़ी सारे पेड़ लगे हुए हैं। अब हम चलते हैं अंदर park के। यहाँ काफ़ी अच्छा वॉकिंग ट्रैक है, काफ़ी बड़ा है तो लोग, और ग्रीनरी एरिया भी काफ़ी है, घास वाला एरिया। तो लोग अपना घास वाले एरिया में बैठे रहते हैं, खेलते रहते हैं, टाइम स्पेंड। ये देखिए बीच में park के सिटिंग अरेंजमेंट दिया गया है इधर, और बीच में पूरे लकड़ी की फेंसिंग की गई है, जाली लगाई गई है, और बीच में बीच में काफ़ी सारे अलग-अलग तरह के फूल के पेड़ लगे हुए हैं। ये ऊपर भी देखिए लकड़ी का पूरा डिज़ाइनिंग दी गई हुई है, जाली। ये स्ट्रक्चर हमें काफ़ी अच्छा लगा। एक हथेली का पूरा दिया गया है, देखिए बैठ बैठ सकते हैं इधर, और पूरे चार उंगलियां अंगूठा पूरा हाथ बना हुआ है। तो हम चल रहे हैं आगे।
यहाँ savitribai का पूरा जीवन दर्शाया गया है। उन्होंने उनको पढ़ाते हुए और ये अलग अलग चित्र से दर्शाया गया है उनका जीवन। तो ये काफ़ी अच्छे चित्र बने हुए हैं, काफ़ी बारीकी से इसमें किया गया है, काफ़ी सुंदर लग रहे हैं। savitribai फुले जो कि भारत की पहली महिला शिक्षक थीं, first female teacher of India. और ये देखें, ये अधिवेशन भी दिखाया गया है इधर उनके जीवन में। तो आ, अब हम आगे चलते हैं इस सीढ़ियों पर और देखते हैं ऊपर कैसा है ये park. ये अब हम आ चुके हैं ऊपर। ये दूसरी तरफ भी सीढ़ियाँ हैं, इधर से भी आ सकते हैं। ये काफ़ी प्यारी पेंटिंग बनी हुई है जो कि काफ़ी सुंदर लग रही है। ये ज़मीन पे सफ़ेद छोटे छोटे फूल बिखरे हुए हैं। तो काफ़ी साफ़ सफाई का यहाँ ध्यान रखा जाता है। का कहीं भी आपको गंदगी नहीं मिलेगी, जगह जगह डस्टबिन लगे हुए हैं। ये हम ऊपर से देख रहे हैं park को। ये आसपास बिल्डिंगें हैं तो सोसाइटी एरिया है आसपास। ये देख, ये बीच में सैंड एरिया है जहाँ बच्चे को खेलने का पूरा है। बच्चे यहाँ ज़मीन पे सैंड में खेलते रहते हैं और यहाँ काफ़ी सारे झूले बने हुए हैं जिसमें बच्चे अपना काफ़ी एंजॉय करते हैं। ये सामने देख रहे हैं बच्चे अपना सीसॉ कर रहे हैं। ये बच्चा फिसल पट्टी पे चढ़ रहा है, ये तो ये भी फिसलने में काफ़ी एंजॉय कर रहा है। और सैंड होने से ये भी अच्छा रहता है कि बच्चों को लगती नहीं है। ये रोलिंग फिसल पट्टी जो कि काफ़ी यूनिक है, कम park में मिलती है, तो यहाँ काफ़ी बच्चे ये इसका मज़ा लेते हैं। इस पर हमने देखा काफ़ी बच्चों की भीड़ थी। ये बच्चों के लिए झूले, बच्चा झूला झूल रहा है। तो हम चलते हैं थोड़ा और आगे, देखते हैं और क्या क्या झूले हैं। ये देखिए काफ़ी अच्छा स्ट्रक्चर बनाया गया है। यहाँ से सीढ़ी चढ़ी है, इधर स्पाइरल में पूरा फिसल पट्टी बनी हुई है। और आगे ये देखिए इधर से भी सीढ़ी बनी हुई है, तो इधर से अलग अलग जगह से बनी हुई है और अलग अलग पट्टियाँ बनी हुई हैं, कहीं स्पाइरल बनी हुई, कहीं सिंपल फिसल पट्टी। ये देखिए बच्चा कितनी एनर्जी से ऊपर चढ़ रहा है, काफ़ी उत्सुक है।
ये बीच में ये बच्चों को उछलने के लिए है तो काफ़ी <laughs> बच्चे यहाँ उछल के एंजॉय करते हैं। तो अभी शाम होने लगी है तो बच्चों की अभी भीड़ आने लगी है धीरे धीरे। ये झूला हम देख रहे हैं, देखिए यहाँ से सीढ़ी चढ़ी है, यहाँ से वो उधर से फिसल सकते हैं, जो कि बंद है, पूरा गुफा टाइप का है। और उसी में साइड में एक और दिया गया जहाँ फिसल पट्टी झूल सक, फिसल सकते हैं इधर। तो काफ़ी अच्छा है आगे। ये देखिए बच्चा मिट्टी से खेल रहा है, इसलिए सैंड में खेलना बच्चों को अच्छा लगता है। तो है इस तरीके से छोटे बच्चे अपना टाइम स्पेंड कर लेते हैं। ये चढ़ने के लिए बनाया गया है, इस पर छोटे बड़े सब लोग चढ़ते हैं। ये एक छोटा सा लड़का बैठा हुआ है, देखिए अपने कुछ खिलौने लेके आया है घर से और उसमें मिट्टी भर के खेल रहा है। तो यहाँ बच्चों के लिए काफ़ी कुछ हो जा, मिल जाता है खेलने को। ये इस पर लोग लटक कर पूरा पार करते हैं, इसमें भी काफ़ी अच्छा लगता है, एंजॉय करते हैं। ये माता पिता अपने बच्चे को झूला झुलाते हुए, ये बड़े लोग भी यहाँ झूला झूल लेते हैं, देखिए। तो अब हम चलते हैं park के, देखते हैं जो सीढ़ियों से हम आए थे उधर उसके साइड एरिया में कितना, दूसरी साइड चलते हैं अब हम। यहाँ वीकेंड्स में काफ़ी भीड़ रहती है, तो काफ़ी अच्छा लगता है। ये हिली एरिया थोड़ा सा पड़ जाता है, ये ऊंचाई पे जो वो हम देख रहे हैं ना, देखिए ये नीचे वॉकिंग ट्रैक कितना नीचे है, ये इतनी ऊंचाई पे हम हैं। तो ये park में अच्छा है कि यहाँ पूरा एक समान नहीं है, नीचे भी एरिया है, ऊपर हिली एरिया थोड़ा सा ऊंचाई पे पड़ जाता है। अब हम चलते हैं, देखिए क्या है बीच में, ये देखिए चारों तरफ बैठने का बनाया रखा है और बीच में ये ज़मीन पर पत्थर लगे हुए हैं लाइन से, तो अच्छा डिज़ाइन लग रहा है ये जो बीच में पत्थर बिछे हुए हैं। ऊपर से हम देख एक बार ऊपर पूरा देख रहे हैं, देखिए कितना अच्छा लग रहा है दूर दूर तक ऊंचाई से देखने में। यहाँ सामने लोग वॉक कर रहे हैं, ये पत्थर भी है इधर, तो पहाड़ी है इस वजह से। ये हमें बीच में ज़मीन में फूल मिल गए छोटे से, जो कि काफ़ी प्यारे लग रहे थे। देखिए रॉकी मतलब पत्थर हैं उधर। अब हम चलते हैं आगे।
ये अभी इधर मशीनें लग गई हैं लोगों को एक्सरसाइज करने के लिए। तो थोड़ा सा अभी कंस्ट्रक्शन में है, अभी थोड़ा सा फ्लोरिंग होनी है। ये साइड में ब्रिक्स रखे हुए हैं फ्लोरिंग करने के लिए। तो अभी ये थोड़ा सा जो ये देखिए open gym का बोर्ड लगा हुआ है। तो अभी ये कुछ दिनों में ये पूरा फ्लोरिंग हो जाएगी और लोगों के इस्तेमाल के लिए ये पूरा तैयार हो जाएगा। तो अभी फिर भी अभी काफ़ी लोग यूज़ करते हैं मशीन्स को। जब हम आगे आ, आते हुए ये देखिए एक थिएटर टाइप का बना हुआ है जिसमें पूरे रंगीन पिलर हैं और सीढ़ियाँ बनी हुई हैं। तो कोई भी कार्यक्रम या कुछ होता है तो इधर सीढ़ियों पर बैठकर लोग एंजॉय करते हैं और सामने स्टेज बन जाता है। यहाँ स्टेज बन जाता है garden में। सीढ़ियों का भी अच्छे से मेंटेनेंस है और जब कभी प्रोग्राम होता है तो और अच्छे से मेंटेन किया जाता है। ये जो गुंबद टाइप की दिख रही थी वो हमें दूर से, वो अब हम उसके पास जाते हुए काफ़ी अच्छी लग रही है। उस पर जाने के, उधर जाने के लिए हमें सीढ़ियाँ लेना पड़ेंगी। तो ये पूरा देखिए स्टील की ग्रिल लगी हुई है और जो सीढ़ियाँ भी अच्छे से बनी हुई हैं, कोई टूट टूटन फूटन नहीं है, गंदगी नहीं है। ये देखिए गुंबद कितनी अच्छी लग रही है, पूरा गोल में बनी हुई है। ये साइड ऊपर से हम साइड में देखे पूरी लकड़ी की फेंस जाली लगी हुई है जो कि काफ़ी अच्छी लग रही है, डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है। और ये हम park को ऊपर से देख रहे हैं, काफ़ी ऊंचाई पे आ चुके हैं अभी हम। ये बीच में पूरे में गोल में पूरा बैठने के लिए सीट्स हैं। तो अपना लोग यहाँ आके अपना थोड़ा सा टाइम स्पेंड करते हैं यहाँ भी बैठकर। तो अभी हम ऊपर हो लिया, अब हम नीचे जाते हुए ये देखिए पूरा लोग बैठे भी हुए हैं इधर अपना। तो हम नीचे जाते हुए आसपास पूरे ग्रिल के पेड़ पौधे लगाए गए हुए हैं। हम नीचे आ गए हैं। ये सामने हॉस्पिटल भी है। आगे चलते हुए ये देखिए छोटा सा garden बना रखा है। छोटे छोटे अभी पेड़ नए लगाए गए हुए हैं और काफ़ी सुंदर लग रहे हैं ये फूल। इन्हें हम थोड़ा पास से देखते हुए देखिए पीला फूल, ऑरेंज, गुलाबी, काफ़ी सुंदर लग रहे थे, इसलिए हमने इन्हें पास से कैप्चर किया है।
ये इतने बड़े एरिया में लगाए गए हैं। अभी तो अभी छोटे में लगाए गए हैं तो अभी तो थोड़ा बड़े हो जाएंगे तो काफ़ी सुंदर लगेंगे ये। ये आगे देख रहे हैं हम, ये पेड़ एक लाइन में लगे हुए हैं, काफ़ी सुंदर लग रहे हैं ये भी। और ये लोग अपना बैठ के टाइम स्पेंड करते हुए। अब हम आगे चलते हुए, ये कांटे हैं इस पेड़ में, लेकिन काफ़ी अच्छे फूल लग रहे हैं अभी रास्ते में हमें जो मिले। ये चलते हैं आगे। ये पूरा कच्चा एरिया है जहाँ लोग जॉगिंग करते हैं। तो यहाँ आपको रनिंग जॉगिंग के लिए एक ऑप्शन और मिल जाता है कच्चे में। और काफ़ी अच्छे से इसको रोल किया गया है, तो ठोस मिट्टी है और साइड में रोड चलती रहती है। ये देखिए पूरी मेन रोड है पूरा बाहर। आइए अब हम चलते हैं नीचे। पूरा अच्छे से ऐसे किया गया है जिससे कि कोई गड्ढे या कुछ ना हो। ये कैमरे भी लगे हुए हैं यहाँ, जगह जगह लगे हुए हैं, जो कि सिक्योरिटी पर्पस के लिए अच्छा है। टीवी सर्विलेंस के बोर्ड लगे हुए हैं जगह जगह। जो हम आगे चलते हुए, ये काफ़ी अच्छा लगा हमें इधर park में आकर, काफ़ी वॉक करने को मिल गया और खासा भीड़ आती है। बच्चों को लेकर ज़्यादातर लोग काफ़ी स्पेंड टाइम स्पेंड करने आते हैं। तो हम भी अब विज़िट करके अब हम जा रहे हैं बाहर। शाम का समय हो गया है, अंधेरा होने वाला है, तो अभी हम तो आप लोग भी इस park को विज़िट करें, काफ़ी अच्छा लगा हमें। और यहाँ पार्किंग एरिया में आए और हमने अपनी गाड़ी ली। Thanks for watching. Please like this video and subscribe our channel. Thank you.